सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं और आपको इंस्टाग्राम में स्टोरी जब आप अपलोड करते हैं तो आपकी स्टोरी जो है कुछ इस तरह से आपको हाफ ब्लैक स्क्रीन हो जाती है। जो आपकी स्टोरी होती है वो ब्लैक हो जाती है। कोई भी अगर आप पिक्चर वगैरह अपलोड करते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फ़ोटो मैंने अपलोड करी थी अपनी स्टोरी में, तो ये हाफ जो है ब्लैक हो गई है, स्क्रीन ब्लैक हो गई है। तो आपको क्या करना है आज के वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए। ये फ़ोटो मैं आपको फुल दिखा देता हूँ कि किस तरह की थी और यहाँ पर जो है मुझे प्रॉब्लम आ चुकी है, मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। ये कुछ इस तरह से है फ़ोटो, देख सकते हैं आप। और मुझे यहाँ पर जब मैंने अपलोड किया इसको तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख लीजिए, ये ऐसे ब्लैक हो गई है हाफ स्क्रीन। तो इसका सॉल्यूशन क्या है आज के वीडियो में देने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जान लेते हैं गाइज, इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है। सबसे पहले गाइज आपको आना है अपने प्ले स्टोर में, देन उसको जो है इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपको अपडेट पर क्लिक कर लेना है और अपडेट कर लेना है अपने इंस्टाग्राम को। सो गाइज इंस्टाग्राम अपडेट करने के बाद आपको चेक करना है स्टोरी डाल के आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। अगर नहीं होती है तो आपको जो है फिर से प्ले स्टोर पर आना है और यहाँ पर इंस्टाग्राम लाइट यहाँ पर डाउनलोड करके देख लेना है और इसको भी अपडेट कर लेना है। यहाँ पर इंस्टाग्राम लाइट को यूज़ करके देखना है, उसमें अपनी स्टोरी को अपलोड करके देख लेना है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। अगर आपकी स्टोरी, अ, फिर भी ब्लैक स्क्रीन आ रही है स्टोरी डालने पर, तो आपको क्या करना है, फाइनली मैं आपको बताता हूँ। सेटिंग्स में आइएगा, ऐप्स पर आइएगा, मैनेज ऐप्स पर आइएगा और यहाँ पर आपको जो है इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम आ चुका है, अब यहाँ पर इसको ओपन करना है, स्टोरेज पर आना है, क्लियर डाटा पर इसका क्लियर ऑल डाटा कर देना है। क्लियर ऑल डाटा करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो एक काम करिएगा, आपके, अ, घर में कोई अदर मोबाइल होगा तो उस मोबाइल से आप जो है स्टोरी अपलोड करके देखिएगा, अपना अकाउंट लॉगिन करके अपने उसके इंस्टाग्राम में, तो आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर जो है कई बार मोबाइल चेंज करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। सो गाइस बस आज के वीडियो में यही बताना था। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.